बारिश का मौसम शुरू होते ही हम सभी को चटपटे पकौड़े और वड़े की बहुत याद आती है। तो आज हम बनाएंगे साउथ इंडियन बहुत ही फेमस सांभर वड़ा, जिसे आप चना दाल वड़ा भी कह सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैंने दो कप चने की दाल ली है, जिसे मैंने पाँच से छः घंटे के लिए भिगो कर रखा था। अगर आपके पास समय कम है और आप ये सांभर वड़ा बनाना चाहते हैं तो आप दाल को गर्म पानी में भिगो कर रखें। हाथों से आप तोड़े तो दाल इस तरह से टूट जानी चाहिए। अगर आपकी दाल अच्छी तरह से भीगी हुई नहीं है तो आप उसे अच्छी तरह से ग्राइंड नहीं कर पाएंगे, तो ये बात का आप खास ख्याल रखें। अब इसे हम पानी के अंदर से निकाल लेते हैं। मैंने इसे छलनी में रख दिया था। अब तीन से चार चम्मच दाल को हम साइड में रख देंगे, जिसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। सबसे पहले हम एक स्पेशल मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने पाँच से छः हरी मिर्च ली है। आपको जितना तीखा पसंद हो उसके हिसाब से आप हरी मिर्च लें। एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया लिया है, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा लिया है, दो चम्मच के करीब लहसुन का पेस्ट है, तीन से चार लाल मिर्च है और एक मीडियम साइज़ की प्याज है जिसे मैंने बहुत ही बारीक कट कर लिया है। सबसे पहले मिक्सर के जार के अंदर हम साबुत धनिया डालेंगे, जीरा डालेंगे और जो सूखी वाली लाल मिर्च है उसे भी डालेंगे। आपको जितना तीखा पसंद हो उसके हिसाब से आप हरी मिर्च और लाल मिर्च डालें। इसे हम पहले दरदरा इस तरह से कूट लेंगे। अगर आपको सौंफ पसंद है तो आप एक चम्मच के करीब सौंफ भी डाल सकते हैं। पंद्रह से बीस इसके अंदर हम करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता आप ज़रूर डालें, इसकी फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आती है। अब हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च को मैंने थोड़ा सा टुकड़ों में कट कर लिया है। लहसुन की पेस्ट ली है। आप लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके अंदर हम चना दाल डालेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। ध्यान रहे कि ग्राइंड करते वक्त आपको बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। आपकी दाल अच्छी तरह से भीगी हुई है तो आप बहुत ही आसानी से इसे ग्राइंड कर पाएंगे। दाल को ग्राइंड करते वक्त आप बीच-बीच में चम्मच से उसे मिक्स करें और फिर इसे ग्राइंड करें। दाल ग्राइंड हो जाने के बाद उसके अंदर हम नमक डालेंगे स्वाद के हिसाब से। एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर डाला है। अब हमने जो प्याज कट करके रखी थी वो इसके अंदर डाल देंगे। बारिश के मौसम में ये सांभर वड़ा खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। अगर आप एक बार इसे बनाएंगे तो बार-बार इसे बनाना पसंद करेंगे। अब एक चम्मच इसके अंदर हम हींग डालेंगे और हमने जो चने की दाल साइड में रखी थी वो इसके अंदर डाल देंगे। जब हम ये वड़ा फ्राई करेंगे तो ये जो साबुत वाली दाल है वो एक अच्छा सा क्रंच देगी। अब इसके अंदर डालेंगे हम वन फोर्थ कप चावल का आटा यानी कि राइस फ्लोर। अगर आपके पास राइस फ्लोर नहीं है तो आप कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं थोड़ा सा, या फिर सूजी भी डाल सकते हैं।
बारीक कट किया हुआ हरा धनिया डालेंगे और हाथों से अच्छी तरह से उसे मिक्स करेंगे। ध्यान रहे कि हमें हल्के हाथों से इसे मिक्स करना है, हाथों के ऊपर हमें ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। अगर आपको लगे कि आपका जो ये मिश्रण है वो लूज़ कंसिस्टेंसी वाला है तो आप उसे टाइट करने के लिए थोड़ा सा और चावल का आटा डाल सकते हैं, मुझे अभी ज़रूरत नहीं है। ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। तो अब हम हाथों के ऊपर थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसके अंदर से वड़ा तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो बटर पेपर के ऊपर या फिर प्लास्टिक की कोई पन्नी के ऊपर भी तेल लगाकर वड़ा को बना सकते हैं। मैं अभी हाथों में ही बनाकर आपको बता रही हूँ। मैं अभी मीडियम साइज़ के वड़े बना रही हूँ। आप चाहे तो अपनी पसंद के हिसाब से छोटे या बड़े बना सकते हैं। गोल बनाकर हाथों से उसे फ्लैट कर दे। अगर किनारों पर क्रैक्स है तो उसे भी मिला ले। तो इस तरह से हम पहले सारे वड़े तैयार करके रख लेंगे। आप चाहे तो डायरेक्ट ऐसे वड़े बनाकर फ्राई करने के लिए रख सकते हैं। अगर आपको वड़े अभी फ्राई नहीं करने हैं तो आप इस तरह से वड़े बनाकर फ्रीज़ के अंदर भी रख सकते हैं और जब आपको मन करे तब आप उसे फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया था तो गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम टू स्लो कर दी है। अगर आप चाहें तो नाश्ते के लिए ये वड़े बनाकर फ्रीज़ में एक से दो दिन तक स्टोर कर सकते हैं। आप हाथों से इस तरह से वड़े बनाकर तैयार कर लें और फ्रीज़ में एयरटाइट कंटेनर के अंदर रख दें। फिर एक से दो दिन के अंदर जब भी आपका मन करे तब आप इसे गर्मा गर्म फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। जब एक साइड से वड़े हल्के से फ्राई हो जाए तब उसे पलट दे। ध्यान रहे कि वड़े थोड़े फ्राई होने पर ही पलटे, नहीं तो ये अंदर ही तेल के अंदर टूट जाएंगे। आपको लगे कि फ्राई करते वक्त तेल का जो टेम्परेचर है वो डाउन हो गया है तो थोड़ी देर के लिए गैस की फ्लेम को आप तेज़ कर सकते हैं। इस तरह से हम वड़े को फ्राई कर लेंगे। अगर आपके घर गेस्ट आने वाले हैं तो आप सुबह ही इसे बनाकर फ्रीज़ के अंदर रख सकते हैं और जब आपको गेस्ट को सर्व करना है तब आप उसे सर्व कर सकते हैं। अभी हमारे जो वड़े हैं वो बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं तो उसे हम निकाल लेंगे और टिश्यू पेपर के अंदर रखेंगे ताकि उसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो एब्जॉर्ब हो जाए। मैं वड़े का दूसरा बैच भी फ्राई होने के लिए रख देती हूँ। तब तक हम बनाएंगे स्पेशल चटनी, जिसके लिए मैंने एक प्याज ली है, एक टमाटर लिया है और तीन से चार लाल मिर्च ली है। एक नॉनस्टिक के अंदर हम तेल गरम करने के लिए रख देंगे। मैंने दो चम्मच तेल लिया है। प्याज को पहले हम अच्छी तरह से सौते कर लेंगे, जिसमें हमें एक से दो मिनट का समय लगेगा। जब भी आप कोई साउथ इंडियन रेस्टोरेंट में जाएंगे और सांभर वड़ा ऑर्डर करेंगे तो साथ में आपको ये चटनी ज़रूर मिलेगी। जब हल्का सा प्याज ब्राउन हो जाए तब उसके अंदर हम लाल मिर्च डालेंगे। मैंने चार लाल मिर्च ली है, जिससे हमारी जो चटनी है वो मीडियम स्पाइसी बनेगी। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो आप पाँच से छः लाल मिर्च ले सकते हैं। टमाटर डाल देंगे और डाल देंगे साथ में नमक, जिससे हमारे टमाटर जल्दी से गल जाए। मिक्स कर लेंगे इसे।
लेकिन उससे पहले हम इसके अंदर डालेंगे चना दाल। मैंने अभी यहाँ पर जो चना दाल ली है वो मैंने भिगोई हुई बिल्कुल नहीं है। दो चम्मच मैंने चना दाल ली है। ये अच्छी तरह से प्याज और टमाटर के साथ ही सौते हो जाएगी। ये चटनी को आप इडली, डोसा, अप्पम के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप इसे बनाकर रखना चाहें तो फ्रीज़ में नीचे तीन से चार दिन तक और फ्रीज़र में जहाँ पर हम बर्फ़ जमाते हैं वहाँ पर दस से पंद्रह दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। अब इसे हम ठंडा होने देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसे हम मिक्सर जार के अंदर डालकर ग्राइंड कर लेंगे। मैंने ग्राइंड करते वक्त वन फोर्थ कप के करीब पानी मिलाया था। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार इसके अंदर पानी डाल सकते हैं। अब इसे हम एक बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। वैसे तो आप ये चटनी वैसे ही खा सकते हैं, लेकिन इसे हम तड़का लगाकर और स्वादिष्ट बनाएंगे। तड़के के लिए मैंने दो चम्मच तेल लिया था, उसके अंदर एक चम्मच सरसों डालेंगे। सरसों जब अच्छी तरह से चटकने लगे तब इसके अंदर डालेंगे हम करी पत्ता और ये तड़का हम चटनी के ऊपर डाल देंगे। तो बहुत ही मज़ेदार सी हमारी चटनी तैयार है और हमारा वड़ों का जो दूसरा बैच है वो भी अभी तैयार हो चुका है। तो इसे हम सर्व कर लेते हैं हमने जो चटनी बनाई है उसके साथ। और साथ में मैंने लहसुन वाली ड्राई चटनी भी सर्व की है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। ये सांभर वड़ा की रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैं अभी आपको इसका क्रंच बताना चाहूँगी। आप देख सकते हैं कि ये कितने क्रंची है। मैं एक तोड़ कर भी बता रही हूँ, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची और अंदर से उतने ही सॉफ्ट। हमारे वड़े खाने में भी उतने ही स्वादिष्ट है। तो ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके मुझे बताना ना भूलें। ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल kitchen kraft recipes को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फिर से मिलेंगे ऐसी ही एक मज़ेदार रेसिपी के साथ।